क्या आप बहुत ज़्यादा परेशान रहते हो? चिंताओं ने चारों तरफ से घेर रखा है, दुख पे दुख आए जा रहे हैं, जीवन में धन की कमी है, कोई भी काम नहीं बन रहा है, जहाँ भी जाओ वहाँ से आपको ना सुनने को मिलती है, यानी कोई आपकी मदद नहीं करता है, आपका कॉन्फिडेंस कम है, आप में सहन शक्ति कम है और आप जो है चारों तरफ से थक चुके हो, हार चुके हो, तो ये वीडियो तो हंड्रेड परसेंट आपके लिए ही है। हम आपसे दावा करते हैं, यदि आपने यह एक नियम आज ही बना लिया तो हम लिख कर दे सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट आपके सब दुख दूर हो जाएंगे। देखिए, आप जो है जीवन में अनेक नियम बनाते हो, लेकिन ये एक नियम ही नहीं बनाते। जो ये एक नियम बना लेगा उसके दुख तो दूर होकर ही रहेंगे, क्योंकि इस दुनिया में अनेक प्रकार के आपको उपाय बताए जाते हैं दुखों को दूर करने के लिए, लेकिन स्थायी उपाय कोई भी नहीं है, क्योंकि जिसके पास जितनी शक्ति होती है जिस उपाय में, वो उतना ही लाभ करता है। वो अस्थायी उपाय हैं, उनमें स्थायी लाभ है ही नहीं, स्थायी शक्ति है ही नहीं। सबसे जो ज़्यादा शक्ति है वो भगवान नाम में है। भगवान नाम से बड़ा उपाय कोई भी नहीं है। मंगल में भगवान का नाम सभी प्रकार से मंगल करता है। तो एक नियम कि कितना ही बड़ा दुख हो, कोई भी समस्या हो, आपको भगवान नाम का जप आज से ही शुरू कर देना है। और नियम ये होना चाहिए कि कुछ भी हो जाए, मुसीबतों का पहाड़ ही क्यों ना टूट जाए, नाम जप नहीं छोड़ना है। हमें नाम को ऐसे पकड़ लेना है जैसे कि जब कोई व्यक्ति समुद्र में डूबता है और कोई नाव वाला उसको एक रस्सा फेंक देता है, तो वो रस्से को ऐसे पकड़ लेता है कि यदि मैंने रस्सा छोड़ा तो मैं डूबा। तो उसके मन में ये भाव होता है, वो छोड़ता नहीं है, उसको ये पता है कि छोड़ दिया तो मैं डूबूंगा ही डूबूंगा। तो हमें भगवान के नाम को भी ऐसे पकड़ लेना कि यदि हमने ये छोड़ा तो हमारे जो दुख हैं वो दूर नहीं होंगे, और दुख तो आएंगे क्योंकि हमने कर्म ऐसे कर रखे हैं। तो आपको नाव के रस्से की तरह आपको उस नाम को पकड़ के रखना है, चाहे सुख आए, दुख आए, लाभ आए, हानि आए।
दुनिया वाले चाहे कितने भी ताने मारे, घर वाले मारे, कोई भी अड़चन आए, अड़चने आएंगी, अच्छे काम में अड़चन आती हैं, ये प्रकृति का नियम है। जैसे कि जल आपने डाल दिया, नीचाई की तरफ वो अपने आप ही आ जाता है, लेकिन उसको ऊंचाई पर चढ़ाना पड़ता है तो मोटर की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे ही आप बुरा काम करोगे, स्वाभाविक ही जो है दस लोग उसमें साथ देने के लिए आ जाएंगे, लेकिन अच्छाई की तरफ बढ़ोगे तो दस लोग आपके रास्ते में बाधा बनेंगे। तो इससे अच्छा कोई भी काम नहीं है। और ये मन की भी प्रवृत्ति होती है, ये अच्छाई की तरफ जाता नहीं है, ये पतन की तरफ जाना चाहता है। पतन तो फटाफट हो जाएगा, कहते हैं ना बीमारी एक पल में आ जाती है और कटने में सालों लग जाते हैं। आप अच्छा काम करोगे, भगवान नाम का जप करोगे तो बाधाएं आएंगी, ये मन भी बाधा डालेगा, माया भी डालेगी, और ये संसार में किसी भी प्रकार से डाले, लोग डाले, आपका मन डाले, आपके रिश्तेदार डाले, ये सब माया ही है। तो उनसे घबराना नहीं है। एक नियम की चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे नाम जप करना है, करना है, करना है, क्योंकि राम न सकई नाम गुण गाई, नाम की महिमा का गुण राम भी नहीं गा सके। तो जानते हो आप इस नाम में कितनी शक्ति है। ज्ञानी ध्यानी संयमी वर्णन कर गए खार, और महती महिमा नाम की मुनिजन पाए ना पार। इसकी महिमा का, इसकी शक्ति का कोई पार ही नहीं पा सका है, तो हम और आप कैसे पा सकते हैं। तो बस नाम को ना छोड़ें, अखंड तैल्य धारा की तरह निष्ठापूर्वक श्रद्धापूर्वक कंटिन्यू जपते रहिए। समय निश्चित कर लीजिए कि इस समय पर मुझे नाम जपना ही जपना है, चाहे कितना भी ज़रूरी काम है, वो काम बाद में हो जाएगा और वो काम हंड्रेड परसेंट आपका होगा, बस आप नाम को पकड़ लीजिए। तो उम्मीद करते हैं आप जिस भी भगवान के नाम को विश्वास पूर्वक जपेंगे तो आपको लाभ ही लाभ होगा। जिस भी भगवान के नाम के ऊपर आपको विश्वास है, सभी नामों में बराबर शक्ति है, उसी नाम को निरंतरता से जपिए, फिर आपको गुरु भी मिल जाएंगे, क्योंकि बिना गुरु के तो आप भगवान को नहीं पा सकते, पूर्णता तक नहीं पहुंच सकते। और यदि आप ऑनलाइन गुरु दीक्षा लेना चाहते हो तो 9958515054 पर व्हाट्सएप मैसेज कीजिएगा। और यदि आप आकर के गुरु दीक्षा लेना चाहते हो तो 25 अगस्त को दिल्ली में सत्संग है, वहाँ आइए, गुरु दीक्षा लीजिए, भंडारा भी है और वहाँ पर साधना भी सिखाई जाएगी, सत्संग भी होगा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आकर ही आप लाभ उठा पाएंगे। तो आप जल्द से जल्द व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिए 9958515054 पर कि हम आना चाहते हैं और हम आपके पास फॉर्म भेज देंगे। तो इसी के साथ अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। सभी साधकों को प्रेम भरी जय जय श्री।